मैं कविता रल्हन आप सभी का स्वागत करती हूँ Punjab Kesari Navodaya Times पे। अगर मैं आप सबसे पूछूं कि लाइफ और डेथ में कितना फर्क होता है, तो ज़्यादा नहीं, एक क्लिक ऑफ अ बटन का फ़र्क होता है। और ये बात समझाने फिल्म आ रही है बारह बाय बारह, जो कि 24 मई को रिलीज होने जा रही है। बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, बहुत ही डिफरेंट कहानी है। इनफैक्ट ये जो कहानी है, it's a story on the last remaining death photographer. I am sure कुछ लोगों को डेथ फोटोग्राफर कॉन्सेप्ट के बारे में नहीं पता होगा, तो आइए फिल्म के बारे में जानते हैं कि इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट, इंटरेस्टिंग स्टोरी क्यों चुनी गई। पूरी फिल्म की टीम आज मौजूद है Punjab Kesari Navodaya Times पे। इस फिल्म के डायरेक्टर गौरव मदान, फिल्म के प्रोड्यूसर सनी लहरी और फिल्म के बेहतरीन एक्टर्स गीतिका एंड भूमिका। बहुत बहुत स्वागत है आपका Punjab Kesari पर।
शुक्रिया कविता जी।
तो जैसे मैंने ओपनिंग में कहा कि डेथ फोटोग्राफर के बारे में ये है, जब मैंने पहली बार ट्रेलर देखा तो मुझे लगा थोड़ा सीरियस सब्जेक्ट है, लेकिन जब मैंने दूसरी और तीसरी बार ट्रेलर देखा तो मुझे बहुत इंट्रीगिंग लगा। मेरा बहुत मन किया इस फिल्म के बारे में और जानने के लिए।
जी।
सो डेथ फोटोग्राफर जैसा टॉपिक, आप क्योंकि दोनों राइटर्स भी हैं, तो मैं आप दोनों से जानना चाहूंगी कि आपने क्यों चुना, what made you feel कि लोग इस तरह की फिल्म देखना पसंद करेंगे।
हम्म। जी। कविता जी शुक्रिया पहले तो हमें बुलाने के लिए इस प्लेटफॉर्म पे और फिल्म के बारे में बात करने के लिए। आपने बहुत सही लाइन से अपने कार्यक्रम की जो शुरुआत की ना कि ज़िंदगी और मौत में फ़र्क क्या है, बस बटन दबाने भर का। So actually that is one of the philosophies of the film. तो ये फिल्म, ये कहानी, ये टॉपिक क्यों चुना गया, तो वो बताने के लिए मुझे थोड़ा सा एक्चुअली पीछे जाना पड़ेगा।
हम्म।
तो बारह बाय बारह मेरी पहली फिल्म नहीं होने वाली थी। सो मैं मैं और सनी हम लोग ने काफ़ी कहानियाँ लिखी हैं साथ में।
ओके।
तो हम एक दूसरी फिल्म बनाने की तैयारी कर रहे थे जो मराठी लैंग्वेज फिल्म थी, कांदा वांदा जिसका नाम था।
ओके।
तो वो फिल्म दो तीन बार शुरू होके बंद हो गई, वैसा ये हुआ। और किसी भी फिल्म मेकर के लिए ये बहुत बड़ा सेटबैक होता है कि आपकी फिल्म शुरू होके फिर बंद हो जाए।
या
तो हम काफ़ी गुस्से में थे। <laughs> जैसे यूजुअली अगर फिल्म मेकर्स के ज़िंदगी में ऐसे सेटबैक्स आते हैं तो वो शराब का सहारा ले लेते हैं।
हाँ।
<laughs> लेकिन हमने हम शराब पे उत, का उतना सहारा नहीं लिया।
या
बट एक शाम की बात है जब हम बैठे थे और हम काफ़ी गुस्से में थे और हमने सोचा कि जिस तरह की कहानियाँ हम कहना चाहते हैं, बनाना चाहते हैं, वो कहानियाँ हमें खुद जाके कहनी पड़ेंगी।
ओके।
वो कोई आके हमारा हाथ पकड़ के वो कहानी बनाने के लिए हमें आवाज़ नहीं देगा। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है कि सनी एक स्क्रिप्ट पे काम कर रहे थे, तो उसकी रेकी के लिए वो बनारस गए थे एक दफ़ा। तो वहाँ पे वो एक कैरेक्टर को मिले थे, डेथ फोटोग्राफर, एक रियल डेथ फोटोग्राफर जिनका निकनेम है नाटे।
नाटे।
तो नाटे जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग कैरेक्टर थे। तो सनी ने मुझे बताया कि यार ये कैरेक्टर है, वो मुझे तो बहुत पसंद आया। मैंने उससे बात की और एक्चुअली मैं वो कैरेक्टर के बारे में सुन के उछल पड़ा।
लिटरली, क्योंकि उस कैरेक्टर, एक तो मैंने कैरेक्टर के बारे में भी सुना नहीं था, हालांकि मैं नॉर्थ से हूँ खुद, हरियाणा से बिलोंग करता हूँ, मैं बनारस गया हूँ बचपन में। तो मैंने मैंने मन में सोचा कि इसमें इतना सिनेमैटिक पोटेंशियल है ये कैरेक्टर में, और ये कैरेक्टर लोगों को ज़रूर मूव करेगा, क्योंकि इसमें वो सारे आयाम हैं जो कि एक किसी भी किरदार को, एक कहानी को अलग बनाते हैं, बना सकते हैं, वो पोटेंशियल है।
हम्म।
सो, हमने कहा कि ये फिल्म एक एकदम परफेक्ट डेब्यू फिल्म भी हो सकती है। और मेरा कभी भी मेरा बचपन से एक्चुअली नैक रहा है कि मेरा ना, मैं दुनिया से थोड़ा अलग चलता हूँ।
Okay.
तो मेरे जितने भी टॉपिक्स रहे हैं, कॉन्सेप्ट्स या कहानियाँ रही हैं, मैं बचपन से लिखता हूँ, वो बहुत ही अलग सब्जेक्ट्स रहे हैं, शायद उन, मैं उनको अट्रैक्ट करता हूँ। तो ये मेरी बिल्कुल वेवलेंथ के मुताबिक था। तो मैंने हमने डिसाइड किया कि चलो चलते हैं बनारस, और हम पहुंच गए। हमारे पास कागज़ पे पांच पॉइंट्स थे सिर्फ, कोई कहानी भी नहीं थी, सिर्फ ये किरदार था और तीन चार विजुअल थे।
नाटे। हाँ।
नाटे तो था ही, क्योंकि नाटे तो स्टार्टिंग पॉइंट था।
हाँ। हाँ।
तो हम बनारस पहुंचे और हम नाटे से मिले, और नाटे इतना खूबसूरत आदमी निकला, इतना कोकी आदमी निकला, उसके इतने सारे पहलू थे उसकी ज़िंदगी जीने के, और वो इतना कॉन्फिडेंट, इतना इतना बातूनी, और जिस तरीके से वो अपना काम करता था वो इतना इंस्पायरिंग था कि वो घाटों पे घूम रहा है कड़ी धूप में, आग ऐश राख के बीच, वो हमें हमें अपने स्टूडियो में लेके गया, उसका वो छोटा सा प्रिंटर था, उसने अपने वो फोटोग्राफ के प्रिंटिंग साइजेस के बारे में बताया, कैसे वो मूल भाव करता है उसके बारे में बताया। तो सबसे पहली चीज़ जो मुझे स्ट्राइक हुई कि इस कैरेक्टर की वो कि वो आयामों को एक्सप्लोर करने में कितना मजा आएगा कि कैसे ये अपने सब्जेक्ट्स को फोकस करता होगा, क्योंकि इंस्ट्रक्ट तो नहीं कर सकता क्योंकि डमीज को क्लिक कर रहा है।
हम्म।
तो मैंने भी ज़िंदगी में फोटोग्राफी की है, बट हम थोड़े प्रिविलेज फोटोग्राफर्स हैं क्योंकि हम अपने सब्जेक्ट्स को इंस्ट्रक्ट कर सकते हैं, बट यहाँ पे ये आदमी है जो अपने सब्जेक्ट्स को इंस्ट्रक्ट ही नहीं कर सकता, जो अपने आप में बहुत मुश्किल काम है, क्योंकि फिर तुम्हारे हाथ में जो कला है पूरा कमाल उसका है।
या
तो उसने बहुत प्रभावित किया वो कैरेक्टर ने। ऑल्सो मुझे लगता है कि किरदार की तो अपनी एक अहम बात है, लेकिन जिस स्पेस में ये किरदार ऑपरेट करता है उसकी ये अपनी एक अपनी हिस्ट्री है, एक अपना कैरेक्टर है।
हम्म।
और सबसे फैसिनेटिंग बात जो हमें लगी जब हम बनारस में थे कि ये कैरेक्टर की जो क्राइसिस है वही क्राइसिस इस शहर की भी है। कि नाटे ने हमें बताया कि सर धंधा नहीं चल रहा है बिल्कुल, क्योंकि लोग सब साले स्मार्टफोन लेके बैठे हैं, हाँ सब क्लिक कर रहे हैं सर, गृहस्थी नहीं चल रही।
मोबाइल फोन से पिक्चर ले लेते हैं। ओके।
इनफैक्ट मैं आपको बता दूं कि नाटे ने डिसाइड कर लिया था कि वो अपने ब्रदर इन लॉ की फैक्ट्री में जाके काम करेगा और ये छोड़ देगा, और वो धंधा छोड़ चुका है एक्चुअली।
हम्म। हम्म।
सो ये जो पैरेलल्स हैं शहर और इस किरदार के बीच, वो पैरेलल्स ड्रॉ करने में कितना मजा आएगा, उसमें वही सोच के मैं हाथ मेरे मसल रहा था कि इतना पोटेंशियल है।
हम्म। राइट।
तो ये सब चीज़ों ने काफ़ी इंटरेस्ट किया और फिर हमने वहाँ से स्क्रिप्ट लिखना शुरू किया।
हम्म। वंडरफुल, वंडरफुल। सनी, आपसे मैं जानना चाहूँगी कि इस फिल्म ने प्रीमियर किया केरला फिल्म फेस्टिवल, उसके अलावा शंघाई इंटरनेशनल प्रीमियर भी हुआ शंघाई फिल्म फेस्टिवल, और हर जगह बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिला। But what I want to know is कि इस तरह का जो थोड़ा सा ऑफ बीट टॉपिक होता है, फिल्म फेस्टिवल्स में तो अप्रिसिएशन मिल रही है, पर अगर हम बात करें नॉर्मल सिनेमा की, कमर्शियल सिनेमा की, आपको लगता है मासेस इस तरह की फिल्म की तरफ अट्रैक्ट होंगे? If yes then why?
So the short answer is yes. Why? Because लोगों का ना मतलब कैसा है, थाली खाने में लोगों को पसंद है, तो सो बेसिकली पठान चाहिए लेकिन बारह बाई बारह भी चाहिए।
सारे फ्लेवर्स। हम्म
सो, बात यह है कि ऑडियंस जो है ना, हमारी ऑडियंस, मैं ये एक्सपेक्ट नहीं करता कि बारह बाई बारह बना के ट्रक भर भर के मेरे ऑडियंस आएंगे, बट मेरा ऑडियंस एक सर्टेन ऑडियंस है जो ऑडियंस तरह तरह की फिल्में देखती है। अगर आज आप देखोगे, जब हम लोगों ने फिल्म बनाना शुरू किया था ज़िंदगी में, तब ये ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स नहीं थे, ठीक है।
राइट,
हम इंटरनेशनल सिनेमा, इंडिया के अलग अलग सिनेमा, पहले सीडीज़, उसके बाद डीवीडीज़ में, मैंने तो वीएचएस में भी देखा है, वीएचएस, सीडीज़, डीवीडीज़ करते करते हम अभी ओटीटी प्लेटफॉर्म में हैं। ओटीटी प्लेटफॉर्म ने किया क्या? ओटीटी प्लेटफॉर्म ने एक साउथ कोरिया का एक independent show called Squid Game को सारा दुनिया में फैला दिया और उसका जो इंडिया में व्यूअरशिप है वो Indian mainstream mainstream popular Bollywood या साउथ इंडियन मूवी का व्यूअरशिप नहीं है। एक साउथ कोरियन फिल्म शो जो पूरा सबटाइटल पढ़ के देखना पड़ेगा, लोग मोबाइल फोन में इंटीरियर्स ऑफ इंडिया में देख रहे हैं, और that's what the magic of OTT is.
या या
So what it has created, what OTT has created, has created a scenario for watching various flavors of cinema which was always existing but not accessible to people.
या Right,
Now, the scenario with independent films in India is like the infrastructure around independent films is very weak. When I say infrastructure is weak, I don't mean to say in terms of the filmmaking. There are many films being made. All my friends are, we are all trying, we are all making very good cinema. Indian independent cinema is in really good hands. Okay. Now we are, now till, till this year, Cannes was about what is Aishwarya Rai wearing.
या
But this time, Cannes is about a girl who is from FTII, who has made her debut film and is featuring in Indian competition after almost 38 years, main competition. So that is where Indian cinema is.
wow, या
So no Shah Rukh Khan could take their film there. Not, I'm not kind of Names dropping is not the purpose here. The purpose is what I'm trying to say, mainstream popular cinema का जगह है, बट इंडिया इतनी बड़ी देश है और यहाँ के यहाँ पे इतने तरह के लोग रहते हैं कि there is also an audience for various other kinds of films.
हम्म। hmm.
While I say this, Barah by Barah itself, it's a it's a it's a heartwarming story. You know, when we talk about non-mainstream cinema, a lot of the time people think of it as like very highbrow art. But Barah by Barah actually art अपने हिसाब से है, बट बहुत सहज फिल्म है। उसकी कहानी में कहानी और कहानी के जो किरदार है और कहानी बोलने का जो तरीका है, वो एक दस साल के बच्चे से एक अस्सी साल के इंसान को समझ में आएगी।
हम्म।
उसमें ऐसा कुछ भी नहीं है जिसके लिए बहुत ज्यादा दिमाग लगाना पड़े।
राइट।
चीजें जो बारह बाई बारह देखने के लिए जो आपको चाहिए वो है धैर्य और attention, focus and attention.
hmm. या
जो अटेंशन स्पैन अभी बेसिकली सिनेमा तो छोड़ दीजिए, पांच मिनट का वीडियो भी हम नहीं देखते, तीस सेकेंड का रील में हम स्क्रॉल कर जाते हैं।
नहीं देख सकते। यस। यस।
सो बारह बाई बारह आपको इस लेवल पे चैलेंज करती है कि आप बैठ के चेयर में दो घंटा मुझे दो, दोगे कि नहीं, जहां पे मैं आपको अपने आप को अलाउ करना होगा ताकि आप ये कहानी के साथ जुड़ सको।
या हम्म। बिल्कुल।
अगर आप अपने आप को अलाउ नहीं करोगे तो बारह बाई बारह आपको कहीं नहीं टच करेगी। बट मुझे ये विश्वास है, and that's the reason even after five years of shooting we have struggled a lot to get this film to theater. It is not easy to release an independent film in theaters because the overheads are too high, the finances do not support, the infrastructure is not there, the taxation structure is like, I have to compete with a Bade Miyan Chote Miyan.
या
How do I even do that?
या
So the distribution network, the, the, uh, the exhibition network, none of them take into accounts like they do in other European countries or even in United States.
या
There is an ecosystem of releasing independent cinema in theaters and taking it to audience.
Hmm.
India really lacks it. It has always lacked it. People have spoken about it. I am not the first one who is doing it. People from my earlier generations have spoken about it. People from my next generations will speak about it. We hope that this entire ecosystem changes to kind of get to a point where a Pathaan releases in 5,000 screens, but a film like Barah by Barah or supposedly now Payal's film is in Cannes, Payal's film get a release in theaters after Cannes competition, at least in X number of theaters, so that a mainstream popular audience who watches the big masala films of Bombay and other industries, vernacular, South Indian industries, huge, they make huge films.
Hmm.
So they also get an opportunity to watch these small films.
Geetika, आपने अ, अगर आपकी फिल्मोग्राफी की बात करें, खूब अच्छा काम किया है। थप्पड़ में आपके काम को काफ़ी ज़्यादा पसंद किया गया। स्कूल ऑफ लाइज ओटीटी पे जो आपने काम किया वो भी बहुत पसंद किया गया। एंड ट्वेंटी 18 में डेब्यू किया था ना शायद आपने फिल्म सोनी के साथ। I want to talk about अब तक जो जर्नी रही है उसको किस तरह से देखते हैं आप, और जिस तरह के रोल्स आ रहे हैं, are you happy with the kind of roles that you are getting?
Um, अभी तक की जर्नी को मैं कैसे देखती हूँ, मैं ग्रैटिट्यूड के साथ देखती हूँ और कभी-कभी um, कुछ हद तक फ़ख्र के साथ देखती हूँ कि uh, जिस परिवार से मैं हूँ, जिस शहर से मैं हूँ, uh, वहाँ से पहली पीढ़ी, to be the first generation in anything is important.
कोई और film, film से नहीं है आपकी फैमिली में।
No, I, I happen to be the first one.
वाह,
So father wanted to be, become an actor. Uh, I have become one. So I feel very,
तो उन्होंने आपको काफ़ी सपोर्ट किया होगा जब आपने फिल्में ज्वाइन करने का फैसला लिया।
I believe in spirituality and I believe that is the only truth. He passed away when I was one, and I have complete faith in the fact that he has supported me in a way much better than anyone else's father could have, because my first movie was Soni. I played, I, I started my career in and as Soni. That film, I watched it for the first time, um, on the big screen in Italy. That was my first trip out of the country. My first, uh, stepping down out, uh, out of the country was in Rome on my way to Italy. I believe, I look at my journey with gratitude, and I believe it has been possible because he's, I have an advocate up there for me.
Lovely. किस तरह के रोल्स, जिस तरह के रोल्स आपको आज ऑफर हो रहे हैं, are you <laughs>
कभी-कभी तो बड़े गंदे से आते हैं, ऐसे आते हैं कि क्या आप पागल हैं, ऐसी क्या बात है, क्यों कर रहे हो आप, आपको पता है, मतलब समटाइम्स एक दो बार तो मेरा मन किया मैं बोलता आपको पता है मैं कौन हूँ, बट मैं ऐसे बोलती नहीं हूँ।
हाँ? हाँ?
लेकिन
बट एक आउटसाइडर के लिए फिल्म में अपनी जगह बनाना कितना मुश्किल है?
आउटसाइडर होने के बाद ना एक, एक फॉर्चुनेटली एक नखरा है जो गया नहीं है, कि ऐसा नहीं लगता कि मैं आउटसाइडर हूँ, जो मिल रहा है कर लूँ, वो नहीं आया ही नहीं अंदर से कभी। कभी-कभी किसी ने समझाया भी, फिर मैंने सुन भी लिया शांति से, क्योंकि तमीज़ तो है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ऐसे तो मैं करूँगी नहीं।
आपने पेशेंस रखी, आपने वही किरदार किए जो आप करना चाहते थे, ना कि सिर्फ just to make money you are doing films.
कभी-कभी किरदार की ना, जब आप शुरू ऐसे फिल्म से करें जिसकी लीड आप हैं, तो how will the next project, unless and until it is also a lead, how will it please you that much?
या
That does become an impossibility ना। आपने स्टार्ट ही कहाँ से किया है। अब उसके बाद ये तो है कि कोई जो पार्ट्स आए थे वो छोटे लगे। For example, I will share this little incident. थप्पड़ के ऑडिशन के लिए The person who called me said आप तापसी पन्नू की मेड का पार्ट करेंगे, और मैंने कहा कि मेड तापसी पन्नू की नहीं होगी, उनके कैरेक्टर की होगी ना। तो उन्होंने बोला कि हाँ हाँ, तो, तो तभी तो मुझे लगता है क्या बात कर, तो शायद लोग भी बातचीत करते करते एक एक बाजार की भाषा आ जाती है।
Right.
मैं लिटरेचर की स्टूडेंट हूँ, वो भाषा में ही लड़ाई हो जाती है। फिर अभी नहीं कर रही थी मैं, ऐसे आता है मेरे मुझे गुस्सा में क्या करें। <laughs> तो when when that part was offered to me, I spoke to uh, Harshma, I call her Harsh Bala. I'm, I'm thankful that I have her guidance. मैंने उनको uh, मैंने पहली चीज़ तो ये कही थी कि मुझे स्क्रिप्ट, मैंने एक बार ऑडिशन दे दिया तो फिर मुझे स्क्रिप्ट देना, क्योंकि उन्हें मैं पसंद आई तो उसके बाद मुझे भी तो वो पसंद आने चाहिए। ऑडिशन पसंद आया, then I got the script and uh, I read it with Harshma, and she told me that this is gonna be a character in the history of cinema. It'll, it will be important. Don't look at it the way they are looking at it, otherwise आपके हाथ से निकल जाएगा. Uh, and then I took it upon myself कि ये part I will make it unforgettable.
Wow, nice.
And Taapsee herself, and, and I, and I give credit, credit to Taapsee for being so generous and so supportive and so sporty. Like she has the sportsman spirit, where she told me that there was something that had hurt me and I shared with her, and she told me कि कोई थिएटर से निकलने के बाद तुझे भूलेगा नहीं, तू फिक्र मत कर, जो लोग अभी ऐसे पेश आ रहे हैं वो बिल्कुल अलग पेश आएंगे, because you rocked it. And that is how जो पार्ट उतने अपीलिंग लग नहीं रहे होते, I take bring it to my table, I say what is it bringing to the story, what will I bring to it, is it adding to the story, will I add something to it, oh let's make something.
Yeah. Bhumika, आपसे जानना चाहूँगी, आप एनएसडी से पास आउट हैं और आपके फादर भी थिएटर करते हैं, ही इज़ अ थिएटर, अभी भी करते हैं, wonderful. So I am sure talent की तो कोई कमी नहीं है आपके अंदर। What I want to know is कि जब ये फिल्म आप कर रहे थे, बिकॉज वाराणसी में बेस्ड है, यू नो, अपना किरदार निभाना क्या कितना डिफरेंट होता है, and what did you learn या what was your experience like, has anything changed in you जो आप जिंदगी भर अपने साथ रखने वाले हो?
एक बहुत बड़ा ट्रॉमा था जो जैसे बचपन से ही मुझे बहुत डर लगता था किसी भी फ्यूनरल में जाने से। बारह बाय बारह ने वो ट्रॉमा को रिलीज़ किया है कि नहीं, ये एक सत्य है, इसके साथ आपका एक तरीके का कनेक्शन ज़रूरी है, आपको ये समझना पड़ेगा। सो, क्योंकि हम या acceptance and also apart from this, हम लोग मणिकर्णिका का जो घाट था उसके दो तीन लॉज ऊपर रह रहे थे, तो जैसे
Acceptance.
Okay, just there, yeah.
exactly and the feeling the first two days were like जैसे आपके घर के अंदर मौत के बाद एक सूतक होता है ना तेरह दिन का हिंदुइज्म के अंदर, मुझे लग रहा है इट्स एलोंगेटेड सूतक फॉर अस, पर जहाँ पे मोर्निंग नहीं है, जहाँ पे गम तो है ही, पर कहीं ना कहीं एक सेंस ऑफ अ सेटिस्फैक्शन भी है कि ये जो आत्मा है या फिर ये जितने भी लोग यहाँ से गुजर रहे हैं, कहीं ना कहीं अपने आप में एक संतुष्टि के साथ छोड़ रहे हैं इस रेल्म को।
Hmm.
तो ये again boils down to the spiritual connection with each and everything.
Gaurav, आपसे जानना चाहती हूँ कि आप इस फिल्म के जरिए आपको क्या मैसेज आप देना चाहते हैं ऑडियंस को, and what do you think audience will take away from this movie?
Kavita, ये जो फिल्म है ना, इसको, इसमें से कोई एक पर्टिकुलर मैसेज को पॉइंट कर पाना बहुत मुश्किल काम है, क्योंकि इस फिल्म में बहुत सारी वेरीड थीम्स हैं, बहुत सारी कंटेम्प्रेरी रियलिटीज़ हैं, मतलब मैं अनगिनत बोल सकता हूँ।
Okay.
लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि एक थिएटर में बैठा हुआ ऑडियंस का हर मेंबर इसमें से कुछ ना कुछ पर्सनल चीज़ उठा के लेके जाएगा। ये एक असॉर्टेड बॉक्स है चॉकलेट्स का, जिसमें से हर कोई अपना फ्लेवर चुन के लेके जाएगा।
हम्म ओके, एक अलग फ्लेवर है। ओके,
लेकिन ये फिल्म में माइग्रेशन बहुत स्ट्रॉन्ग थीम है जो आज की रियलिटी है और रियलिटी रही है जनरेशन्स की, कि आपको कुछ बनना है, आपको कुछ करना है, आपको माइग्रेट करना पड़ेगा, आपको जाना पड़ेगा अपने रूट छोड़ के। बट I think मुझे सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ लगती है कि आप अपनी रूट्स को भूलिए मत, because आप आना चाहें या ना चाहें आप लौट के ज़रूर आते हैं। तो ये फिल्म में हर कैरेक्टर, हर किरदार एक तरह की माइग्रेशन से होकर गुजरता है, तो हर किसी के लिए रिलेटेबल है इस फिल्म की रियलिटी, क्योंकि उनकी रियलिटी से मेल खाती है।
ट्रू। हम्म या राइट राइट। अच्छा, इस फिल्म में चेंज के बारे में भी बात करी है, एक इनफैक्ट ट्रेलर में डायलॉग भी है कि चेंज परिवर्तन ही
परिवर्तन ही नहीं है, नियम
नियम है।
नियम है। हाँ, सो कौन सा ऐसा एक परिवर्तन है, आप चारों से मेरा ये सवाल है, जो आपकी जिंदगी में आया और जिसको आपने शुरू में आपको परिवर्तन डिफिकल्ट लगा लेकिन बाद में आपको लगा कि नहीं ये ब्लेसिंग इन डिस्गाइज था, अच्छा हुआ ये परिवर्तन आ गया। एनी एनी मेमोरी या एनीथिंग जो आप बता सकें? सनी, आपसे शुरुआत करते हैं।
मैं काफ़ी पेशेंट हो गया हूँ। लाइक पहले मैं काफ़ी मैं काफ़ी अभी भी I can मैं personally I am one of those person जो चीज़ों के लिए वेट नहीं करता है, जो जाके चीज़ें करता है।
अच्छा, ये परिवर्तन आया आपने, नाइस। हाँ,
बट अभी uh, मैं करता हूँ, बट अभी मैं वेट भी करता हूँ। सो वो बैलेंस आ गया है। तो ये परिवर्तन मेरे ज़िंदगी के लिए बोल सकता हूँ।
नाइस। गौरव, आप?
मुझे कविता लगता है कि मुझे अपने आप से, अपनी शख्सियत से, अपने नाम से थोड़ा सा प्यार और हो गया है।
सेल्फ लव की बात हो रही है यहाँ पे?
हाँ, क्योंकि क्योंकि सेल्फ लव, क्योंकि मुझे लगता है कि हाँ, हैशटैग सेल्फ लव, because मुझे लगता है कि ये सबसे मिसिंग बात है आज के ज़माने में।
हम्म
तो मेरी जो सेल्फ डिस्कवरी पिछले पाँच साल की रही है, वह कल ही हम लोग नाम की बात कर रहे थे कि आपका एक नाम रख दिया जाता है और आपकी पूरी ज़िंदगी निकलती है उस नाम को निभाने में।
हाँ, या
बड़े गौरव से।
मुझे लगता है कि जैसे फिल्म की भी बात करें कि एक टॉपिक को लेकर सौ लोग बनारस के ऊपर फिल्म बनाते हैं, बट
जी हाँ, जैसे मसान भी फिल्म आई, जब ये फिल्म इनफैक्ट ट्रेलर देखा तो मसान की याद आती है उस वक्त।
बट ये फिल्म क्योंकि एक अलग इंसान ने बनाई है, वो ही उसकी उसका डिफरिंग फैक्टर है, क्योंकि आपकी बॉडी, आपकी आवाज़, आपकी शख्सियत उससे जुड़ी हुई है।
हम्म यूएसपी है, या राइट।
तो सेल्फ डिस्कवरी, सेल्फ लव जो है वो रहा है मेरी ज़िंदगी में।
How lovely, how nice. Come on Geetika.
मैं सोच रही हूँ, मैं
चलो, कौन सा परिवर्तन आप अपनी जिंदगी में लाना चाहोगे अगर ये सब?
अरे मेरा गुस्सा कम हो जाए।
कम ऑन, आप गुस्सा करती हैं? अच्छा, गुस्से में क्या करती हैं ये तो बता दो।
ये दरवाजे दरवाजे तोड़ देती हैं, घर वर तोड़ देती हैं, चीजें फोड़ देती हैं,
हाँ। हाँ। हाँ, मैं हैंडपंप उखाड़ देती हूँ हरियाणा से हूँ।
बहुत गदर मोड में चली जाती है।
मारो मारो मुझे, मारो मारो मारो।
गुस्सा करती हैं, ओहो।
हाँ, बहुत जोर से।
चलिए चलो चलो, अब ज्यादा आपको पुश नहीं करूंगी मैं।
प्यार से करती हूँ।
नेक्स्ट भूमिका, एनी चेंज जो आप लाना चाहती हैं या आया है आपकी लाइफ में which you want to talk about?
एक ठहराव आया है पिछले कुछ सालों के अंदर, ग्लो आया है, कॉन्फिडेंस आया चीज़ों को लेके, because Kavita, I am one actor जिसकी कहानी मतलब बहुत ही छोटे छोटे रोल से शुरुआत हुई है।
ग्लो आया है।
My very first film was तुम्हारी सुलू।
तुम्हारी सुलू, यस, लवली फिल्म।
उसके अंदर एक सीन था जो विद्या बालन की जिम ट्रेनर थी। So I start very small small roles, very small small parts. I was part of this series called Railway Men. Few months I played the character of Nafisa. अब ग्रेजुअली 2017 से मैं देख रही हूँ कि एक तरीके से, अ, जो रोल का स्क्रीन टाइम है वो बढ़ता जा रहा है और उसके साथ साथ एक जो पर्सनालिटी चेंज होती जा रही है मैं उसे भी नोटिस करती जा रही हूँ। And I am I started giving it away कि ठीक है, let's go with the flow, let's not be like you know finicky about things.
पर how nice कि Success जितनी बढ़ती जा रही है उतना ठहराव आता जा रहा है।
तो ठहराव आता जा रहा है
वाह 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 भूमि वाह
एक अलग ट्रैक पे भी जा सकते थे, यू नो, कई बार आप,
वाह
वाह वाह
हाँ, मतलब दैट्स दैट्स सो नाइस,
वाह,
वाह वाह।
या I think ऐसा ही होता है, सक्सेस शायद आपको और काइंड भी बनाता है, हम्बल भी बनाता है।
और काइंड बनाता है
यस, है
बनाना चाहिए।
और बहुत ज़रूरी भी है वो होना।
ना? हम्म।
बनाना चाहिए, बनाना जरूरी है।
वो एक जब तक आप एक अच्छे, मैंने हमेशा ये बात कुमुद मिश्रा एक बहुत अच्छी बात बोलते हैं कि अगर आप पहले एक अच्छे इंसान हैं वो ज़्यादा ज़रूरी है। एक अच्छा इंसान होना ही एक आपको एक अच्छा आर्टिस्ट बनाता है by the end of the day.
अच्छा, ये क्वेश्चन बहुत अच्छी लाइन बोली आपने और ये मैं बहुत टाइम से पूछना चाहती हूँ हर एक एक्टर से, क्या वाकई में to be a good actor you have to be a good person?
You have to be like a little bit open about other people's perspective by the end of the day, क्योंकि कुछ लोग बहुत ही ज़्यादा रिजिड होते हैं।
कुछ लोग तो बहुत गंदे होते हैं फिर भी अच्छे एक्टर।
अगर एक तरफ तरीके से मान लिया सो मान लिया। So I think so as a human being और as an actor you have to be like little flexible.
Last में इन दी एंड कहना चाहती हूँ, आपसे जानना चाहती हूँ गौरव, बस I want you to, uh, you know just end this interview कि जिस तरह की फिल्में आजकल बन रही हैं, जो लैंडस्केप है हिंदी सिनेमा का, आज ट्वेल्थ फेल इतनी पॉपुलर फिल्म हो गई है, लापता लेडीज लोग बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, वैसे ही बारह बाय बारह भी एक इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है जो लोग डेफिनेटली बहुत पसंद करेंगे।
हम्म।
आगे आपको क्या लगता है फ्यूचर हिंदी सिनेमा के फ्यूचर की अगर मैं बात करूं, व्हाट्स your take?
मुझे ऐसा लगता है कि लैंडस्केप काफ़ी फर्टाइल है, बहुत उपजाऊ है।
ओके, Nice.
नहीं, उन्होंने लैंडस्केप में <laughs> लैंडस्केप तो लैंडस्केप जो है
दुनिया पलटा दिया।
हाँ,
काफ़ी फर्टाइल है और मुझे लगता है कि आ, ऐसे ही इंटरेस्टिंग फिल्म मेकर्स को इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट्स ला के उसको पानी देते रहना है बस वो लैंडस्केप को।
राइट,
और जनता तैयार है, जैसे आपने लापता लेडीज़ की बात की, ट्वेल्थ फेल की बात की, so people are ready, people crave for content, good content, different content.
या such cinema, या
ये है कि उनको उस मात्रा में उस तादाद में मिलता नहीं है, लेकिन जैसे मैंने कहा उपजाऊ है, हम सींचते रहेंगे।
राइट, और मिलता है और उस, उसके रिस्पॉन्स से भी तो ऑडियंस बताती है ना, they have an appetite for this kind of. So first we need courage for someone to make something like you and Sunny had, and now the audience will tell us that they love it.
Thank you so much. It was lovely talking to you all. Thank you so much for your time.
Thank you, thank you Kavita, thank you.
Thank you.